नमस्कार ये आकाशवानी है अभी आप सानुस्तर्मा से समाचार सुनेंगे पहले मुख्य समाचार प्रधार मंत्री नरिंद मोदी आजन नहीं दिल्ली में जमेका के प्रधार मंत्री डॉक्टर एंड्रियो हालनेस के साथ वार्टा कर रहे हैं जमुकस्मीर में विदान सभाचुनाव के तीसे और अंतिन चरण में मदान में 44 प्रतिशत मदान डर्च किया गया क्रिशियो और किसान कल्यान मंत्री सिवराट सिंग चोहान ने आज किसानों की समस्याव का समाधान करने की सरकार की वचनवदता दोराई सेना प्रमुक जनरल उपेंदर द्रिवेदी ने कहा कि चीन के साथ वास्तविग नियंतरन रेखा LSE पर इस्तिती इस्तिर है लेकिन सामान्य नहीं अब समाचार विश्तार से प्रधानमंत्री नरेदमोदी आज नई दिल्ली में जमेका के प्रधानमंत्री डॉक्टर एंड्रियू हालनेस के साथ वार्ता कर रहे है प्रधानमंत्री ने हैदराबाद हाउस पहुंचने पर डॉक्टर हालनेस का गर्म जोसी से स्वागत किया डिवक्षिय संबंदों को मजबूत बनाने के लिए दोनों देशों के बीच अनेक समझोते ग्यापनों और समझोतों पर हस्ताक्षर किये जाने की उमीद है डॉक्टर हालनेस की यह पहली भारती यात्रा है जमायका के प्रधान मंत्री का राश्रपती और उप्राश्रपती से भी मिलने का कारिक्रम है चार दिन की यात्रा के दोरान वह व्यापार और उद्योग जगत के प्रमुग हस्तियों के साथ भी बातचीत करेंगे उनका कलवारान सी जाने का कारिक्रम है हमारे समाधाता ने बताया है कि जमाइका के प्रधामंत्री की यात्रास से दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग बढ़ने के साथ साथ कई अन्यप्रमुक छेत्रों में साज़ेदारी भी मजबूत होगी भारत जमाइका के विकास परियूजनाओं में सक्रिय भूमी का निभा रहा है प्रधामंत्री मोदी ने 2019 में जमाइका के किस्टन कस्वे में ग्रामिन विकास परियूजना के लिए 10 लाख डॉलर की साहता की घुजना की थी यह पहल जमाइका के सतद विकास के प्रती भारत की वचन वद्धता को प्रदशित करती है व्यापार और निवेश के मोचे पर दोनों देशों के अच्छे प्रगति की है भारत और जमेका के बीच व्यापार अच्छे करोड आठ लाक डॉलर तक पहुँच गया है और वहां भारत का निर्यात निरंतर बढ़ रहा है भारतिया क कश्मीर में विदानसभा चुनाब के तीसडी और अंतिम चरण के मदान में 44 प्रतिशत मदान दर्ज किया गया हमारे संभादाता ने बताया है कि मदान केंड्रों पर मदातायों की लंबी कतार लगी हुई है साथ जिलो के सभी चारे स विदानसभा सीतों के 5,008 मदान पर सुबह साथ बजे कड़ी सुरक्षा के बेच मदान सुरू हुआ, मदान वाले जीलों में जम्मू छेत्र के जम्मू कटवा और संबा तथा कश्मीर घाटी के कुपवाड़ा, बारामुला और बंदिपूरा जीले सामिल है, चुनाव आयोग के पारदर्सिती तथा के सुविधा की गई है, विदान सुबा चुनाव के पहले दो चर्णों के लिए 18 और 25 सितंबर को मदान हुआ था, मतों के गिंती 8 अक्टूबर को की जाएगी, अर्याना में विदान सुबा चुनाव के तीस तारीक नजदीका आने के साथ ही प्रचार अभियान टेज हो गया है, राज की 90 विदान सुबा सीटों के लिए 5 अक्टूबर को मदान होगा, विविन राजनितिक दलो के नेता अपने पार्टी उमीदवारों के लिए, को संबोधित करेंगे, जमु कश्मीर और हर्याना में विदान सुबा चुनाव के लिए वोटों के गिंती इस महिन की आठ तारीक को होगी, क्रिसी और किसान कल्यान मंत्री सिवरा सिंग चोहान ने आज किसानों की समस्याव का समाधान करने की सरकार की वचन वद्दता दोर ने दिली में किसान संगतनों और किसानों के साथ हुई दूसरी बैठक के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए स्री चोहान ने कहा कि इस बैठक के दोरान उर्वरक के अधिक उपयोग सहीत बीच और कीट नासकों की उपलब्दता को लेकर बिभिन समस्याव पर चर्चा ह हुई आकाशवानी से बादचीत में किसान संगतन किसानुन्यन सवतंत्रता के संग रक्षक के सदस्या आचारिय राम गोपाल दिक्षित ने कहा कि सरकार के साथ बादचीत उपयोगी रही है स्री चोहान ने आस्वस्त किया कि उनकी सभी समस्याओं का जल्द समाधान होगा इस्राइल द्वारा दक्षिन लेबनान में जमीनी हमला सुरू होने से तनाब बढ़ गया है इस्राइली डिफेंस फोर्स आईडियेफ ने उत्री इस्राइल के निवासियों पर ततकाल खत्रों का हवाला देते हुए सीमा के निकर्ड हिजबुला के ठीकानों पर सीमित और लक्षित हमले सुरू किये है एक सुनियोजित रनिती के अनुसार इस्राइल के ऑपरेशन नॉर्डन एरा अभियान के तहत इन हमलों की स्विकृति राजनितिक नेताओने दी है IDF ने खबर दी है कि सेना इन हमलों की तयारी में कई महिने से प्रस्टिक्शन ले रही है सेना को इस्राइली वायु सेना और तोप खानों से समर्थन मिल रहा है सेना इन छेत्रों में सेन्य ठीकानों पर सुनियोजित हमला कर रही है यह संगर्स कई मोचों पर फैल चुका है इस्राइल द्वारा इस्थाने निवासियों को खाली करने के आदेश जारी किये जाने के बाद यह कई सीमावर्ति ठीकानों को निसाना बना कर बिरूत से दक्षिनी उप नगर पर और अधिक हवाई हमले सुरू कर चुका है इस बेच इसराइल और हमास ने लेबनान में हमास के प्रमुख फते सरीफ अबू अलमीन की मौत की पूष्टी की है सेना प्रमुख जनरल उपेंदर द्रिवेदी ने कहा है कि चीन के साथ वास्तविक नियंत्रन रिखा एलेस्टी पर इस्तिती इस्तिर है लेकिन सामाने नहीं नई दिल्ली में आज चानक्य रक्षा संबाद पर सेना प्रमुख ने कहा कि भारत मई 2020 में सेन्य गतिविदी सुरू होने से पहले अप्रिल 2020 के इस्तिती बहाल करना चाहता है उन्हें कहा कि इसमें जमीन पर नियंत्रन बरफ जोन और गस्ति के संदर्विक ते पहले जो इस्तिती थी उन इस्तिती को बहाल करना सामिल होगा जनरा उपेंदर द्रिवेदी ने कहा कि जब तक पहले की इस्तिती बाहल नहीं हो जाती तब तक वास्तविक नियंतरन रेखा पर इस्तिती संबेदन सिल रहेगी भारत किसी तरह की हालात से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है वित्यमंत्री निर्मला सितरमन ने कहा है कि गरीबों और छोटे विवसायों के लिए बैंक से रिन लेना अब आसान हो जाएगा उन्होंने कहा कि यह जंधन योजना के कारण संबब हो सका है उन्होंने आज इटनेगर में रिन आउटरीच कारिक्रम के दोरान बिभिन सरकारी योजनाओं के लाभारतियों को संबोधित करते हुए यह बात कही उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री ने वेंको की लंबी कागजी कारवाही या बिना किसी गिर्वी के लोगों के लिए इन योजना के सुविधा का लाब भी सुनिश्चित किया है वित्य मंत्री ने कहा कि रिन आउट्रिच कारिक्रम सरकार को कल्यानकारी यूजनाव से आम लोगों को लाब पहुँचाने की समिक्षा करने योग बनाती है स्रीमती शीतारामन ने विबिन सरकारी यूजनाव के अंतरगत 160 लाभारतियों को रिन स्विक्रिती पत्र वित्रित किये रक्षामंत्री राजनाज सिंग ने आज नई दिल्ली में राष्टिय यूद स्मारक से 7000 किलोमेटर लंबी वायू बीर विजेता कार रैली को रवाना किया इस कार रैली को भारतिय वायू सेना की 92 वर्सगाट के अवसर पर इस महिने की आठ तारिक को लदाक से लदाक के थायस वेस से अरणाचर पदेश के तावां के लिए अपचारिक रूप से हरी जंडी दिखाई जाएगी रक्षा मंतरि ने कहाई कि वायू बीर विजेता कार रैली वायू सेना के बारे में जागता फैलाने के साथ साथ युवाओ को प्रेडना भी देगी उन्होंने का कि वायो सेना के अधिकारी रेली के बीच में छात्रों के साथ बाचेत करेंगे जिससे ससस्त्र सेनाओं के प्रती छात्रों का आकर्शन बढ़ेगा स्री सिंग ने युबाव से आगर किया कि वे ससस्तर सेना का हिस्सा वने बनकर सम्मान गौरव और राश्च भक्ती का जीवन अपनाए जापान में देश की सतारोड लिबरल डेमोक्राटिक पार्टी LDP के नेता सिगेरू इसी वाप्रधान मंत्री के रूप में कारेभार ग्रहन करने जा रहे हैं बाद में आज वे अपने नए मंत्री मंदल की घोशना करेंगे इस बेच आज सुबह जापान में मौजुदा प्रधान मंत्री फुम्यों खिसिदा ने तीन वर्स के कारेकाल के बाद अपने मंत्री मंदल से इस्तिफ़ा दे दिया इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाव्द हुआ नमस्कार